Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी Blouse Back neck का बेसिक सा डिज़ाइन। तो बिना देरी किए हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमने अस्तर के साथ साथ मेन कपड़े की भी कटिंग कर लिया है। तो देखिए, मैंने यहाँ अपने Blouse की लंबाई रखी है साढ़े पंद्रह इंच। मैंने इसमें मार्जिन भी ऐड किया हुआ है। अड़तीस इंच चेस्ट साइज का मैंने यहाँ Blouse cutting किया है। तो साढ़े ग्यारह इंच हमने यहाँ चेस्ट का मेजरमेंट रखा है और ग्यारह इंच वेस्ट का। अब पौने सात इंच हमने शोल्डर का मेजरमेंट लिया है और छः इंच हमने आर्म होल का मेजरमेंट। तो इस तरीके से हमने टोटल मेजरमेंट ले लिया है। अब हम नेक डिज़ाइन बनाने के लिए मेजरमेंट लेंगे। तो देखिए, यहाँ से साढ़े तीन इंच पर मैंने मार्क किया है, नीचे की तरफ भी साढ़े तीन इंच पर मार्क किया है। अब नीचे के डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ से साढ़े आठ इंच का लंबाई रखा है, ये देखिए, और चौड़ाई रखा है मैंने तीन इंच का। आप इससे ज़्यादा भी रख सकते हैं। इस तरीके से मार्क करने के बाद अब हम इसमें राउंड शेप दे देंगे। अब यहाँ से हम साढ़े चार इंच पर मार्क करेंगे, हाफ इंच हम मार्जिन के लिए मार्क करेंगे और यहाँ से पौने एक इंच ऊपर के साइड मार्क कर लेंगे। इस तरीके से मार्क करने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, जहाँ जहाँ हमने निशान लगाया था वहाँ हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, पूरे राउंड में कटिंग कर लेंगे। यहाँ भी हम कटिंग कर लेंगे इस तरीके से और नीचे के साइड को भी इसी शेप में कट कर लेंगे। अब नीचे मार्किंग वाले जगह पर हम थोड़ी सी कट लगा लेंगे। तो इसी के साथ हमारी ये कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसे सिलना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, मेन कपड़े को हम इस तरीके से उल्टा रखेंगे, इसके ऊपर हम लाइनिंग का कपड़ा रखेंगे और इसको अच्छे से पिन से सिक्योर कर देंगे ताकि यह इधर उधर खिसके ना। अब हम लाइनिंग के कपड़े को और मेन कपड़े को अटैच कर लेंगे इस तरीके से सिलाई करते हुए। ये देखिए, जैसे मैं सिलाई कर रही हूँ वैसे आप भी सिलाई करते जाइए। सिलाई करने के बाद हम पिन को निकालते जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और इसी तरीके की नई नई डिज़ाइन सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल के बटन को दबा करके ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आगे मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो देखिए, इस तरीके से लास्ट सिलाई कंप्लीट करने के बाद एक्स्ट्रा धागे की कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से हमने अटैच कर लिया है। अब हम कपड़े को इस तरह से सीधा रखेंगे और इस तरीके से फोल्ड करते हुए चले जाएंगे लास्ट तक। ये देखिए, अब हम मेन कपड़े को लेंगे और पलट करके अस्तर के कपड़े के ऊपर बराबर रख देंगे। ये देखिए, इस तरीके से अब हम इसमें पलट करके सीधी सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, अच्छे से हम पूरे में सिलाई लगाते जाएंगे बराबर जमा करके।
ये देखिए, यहाँ तक सिलाई कंप्लीट करने के बाद अब हम इसको पलट करके सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने अच्छे से इसको पलट करके सीधा कर लिया है। ये देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमारा यह अंडरग्राउंड stitching हो चुका है। ये देखिए, अब हम इसमें अच्छे से प्रेस लगा लेंगे। अब यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले हम पूरे राउंड में कट कर लेंगे और नीचे भी इसी तरीके से कट कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ तक कट करने के बाद अब हम दोनों साइड में भी सिलाई लगा के पैक कर लेंगे। अब हम यहाँ टक्स लगा लेंगे दोनों साइड। इस तरीके से हाफ इंच मार्जिन लेते हुए हम इसमें टक्स लगा लेंगे। यहाँ से लंबाई मैंने रखी है साढ़े चार इंच का। आप इससे थोड़ा सा ज़्यादा रख सकते हैं, यानी पाँच इंच तक। ये देखिए, यहाँ तक सिलाई कंप्लीट करने के बाद एक्स्ट्रा धागे की कटिंग कर देंगे और दूसरे साइड भी इसी तरीके से टक्स लगा लेंगे। ये देखिए, अब इनके मार्जिन को अंदर की तरफ रखते हुए हम इसके ऊपर हल्का सा नाखून से प्रेस कर लेंगे। इस तरीके से प्रेस करने के बाद अब हम इसको साइड कर देते हैं। अब हम डिज़ाइन के किनारे पर पाइपिंग लगाएंगे। तो उसके लिए मैंने ये उरेब कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई मैंने रखी है सवा एक से डेढ़ इंच। अब हम पाइपिंग धागा लेंगे और धागे को इस तरह से कपड़े के अंदर रखते हुए फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, अब हम इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे अच्छे से फिनिशिंग के साथ। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने पाइपिंग लगाकर तैयार कर लिया है। अब एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब हम कपड़े को इस तरह से ओपन करेंगे, ये देखिए, और इसको सीधा रख लेंगे। सीधा रखने के बाद अब हम यहाँ से पाइपिंग लगाएंगे। तो ये देखिए, ये हमारा उल्टा है और ये सीधा भाग है। तो सीधा भाग को हम इस तरह से कपड़े के ऊपर रखेंगे और इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम पूरे राउंड में सिलाई लगाते जाएंगे अच्छे से फिनिशिंग के साथ। ये देखिए, यहाँ तक हमने सिलाई कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ किनारे पर हल्का हल्का कट लगा लेंगे जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है। ये देखिए, यहाँ तक इस तरीके से हम इसको पलट देंगे, एक बार फोल्ड कर लेंगे। अब हम फिर से इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे।
ये देखिए, यहाँ तक हमने दो बार सिलाई लगा लिया है। अब हम इसको फिर से एक बार फोल्ड करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमारा बहुत ही सुंदर पाइपिंग लग के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, यहाँ से बिल्कुल किनारे किनारे हम सिलाई लगा लेंगे अच्छे से फिनिशिंग के साथ। इस तरीके से हमने पूरे नेक पर पाइपिंग लगा लिया है। अब हम इस डिज़ाइन के जॉइंट पर इस तरीके का फैब्रिक बटन और आई लगा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ फ्लावर या कोई सा भी सुंदर सा फैब्रिक लटकन लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारा यह डिज़ाइन बन के तैयार हो चुका है। तो आज का हमारा यह सिंपल सा डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरीके की नई नई डिज़ाइन सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।